हम लोग एक ऐसा देश बनकर रह गए हैं जो राजनीति प्रधान देश है और जहां विवादों पर खूब चटकारे लेकर बात होती है, सॉल्यूशन पर कोई बात नहीं करता। हम सभी ने बचपन से एक बात पढ़ी, सुनी और जानी है कि भारत एक कृषि प्रधान देश है, लेकिन ये पूरी तरह से झूठ है। भारत कृषि प्रधान देश नहीं है, भारत दरअसल राजनीति प्रधान देश है। अब देखिए ना, भारत में कुछ भी होता है तो हर मुद्दे पर राजनीति होती है, राजनीति, राजनीति, राजनीति। और हम लोग जो है ना, विवाद पसंद लोग हैं। हम लोगों को विवाद बनाने में, विवाद खड़े करने में बड़ा मजा मिलता है। हम लोग एक ऐसा देश बनकर रह गए हैं जो राजनीति प्रधान देश है और जहां विवादों पर खूब चटकारे लेकर बात होती है, सॉल्यूशन पर कोई बात नहीं करता। ये बड़े अफसोस और बड़े दुख की बात है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि शुक्रवार को एक के बाद एक कई घटनाएं हुई जिससे मन थोड़ा व्यथित हुआ, दुखी हुआ और लगा कि भाई हम वास्तव में एक ऐसे देश में रहते हैं जहां रात दिन राजनीति, राजनीति, राजनीति होती है, सॉल्यूशन को लेकर कोई बात नहीं होती। एक के बाद एक कई घटनाएं घटी, एक एक करके आपको सब बताता हूं और उसके बाद आप मुझे जरूर बताइएगा। मैं आज ये सुनना चाहता हूं, मैं आप लोगों से भी जानना चाहता हूं कि आखिर इसका सॉल्यूशन क्या है और मैं जो कह रहा हूं क्या वास्तव में सच है। आज सुबह जब आंख खुली तो आंख खुलते ही सबसे पहले सोशल मीडिया पर मेरी नजर एक तस्वीर पर गई। यह तस्वीर दिल्ली एयरपोर्ट के टर्मिनल वन की थी। आप जानते हैं टर्मिनल वन पर एक जो पूरी की पूरी छत थी टर्मिनल वन एयरपोर्ट की, वो पूरी की पूरी छत ढह गई और उस छत के जो बड़े-बड़े जो खंबे थे जिन जिनके ऊपर ये छत टिकी हुई थी, वो खंबे भारी भारी जो लोहे के खंबे थे वो कुछ इस तरह से गिरे कि उसके नीचे कई कारें जो खड़ी थी वो चकनाचूर हो गई। और इस सारी जो तस्वीरें थी, पूरा जो वीडियो था, इसमें एक तस्वीर ने मेरे मन को बहुत व्यथित किया। यह तस्वीर एक टैक्सी ड्राइवर की थी। एक टैक्सी, व्हाइट कलर की टैक्सी जो थी, ओला उबर, मैं नहीं जानता कि कौन सी टैक्सी थी ये, लेकिन उस टैक्सी के ऊपर ये खंबा बुरी तरह से गिरा और उस टैक्सी के जो ड्राइविंग सीट थी, ड्राइविंग सीट पर वो ड्राइवर जैसे बैठा था वैसे बैठा का बैठा रह गया। तस्वीर में इस ड्राइवर के हाथ, पैर, धड़ सब कुछ दिख रहा है, सिर्फ सर नहीं दिख रहा, क्योंकि सर जो है वो दरअसल दब गया है। उसके जो सर है उसके ऊपर शायद वो खंबा गिरा और वो सर जो है नहीं दिख रहा और उस व्यक्ति की जान चली गई।
मेरे मन में छूटते ही ख्याल आया कि यह घटना सुबह पांच साढ़े पांच बजे की है। यह व्यक्ति कौन था मैंने देखा नहीं, मेरा दिल नहीं कर रहा कि मैं इसको जाकर देखूं कौन व्यक्ति था, क्योंकि मैं इसमें नहीं जाऊंगा कौन व्यक्ति था। लेकिन मुझे बड़ा अफसोस हुआ, पता नहीं मुझे लगा कि यह व्यक्ति जो है सुबह चार बजे तीन बजे उठा होगा और टैक्सी लेकर निकला होगा, क्योंकि सुबह पांच बजे का हादसा है। और ना मालूम इसकी क्या मजबूरियां होंगी कि सुबह तीन बजे ये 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 जो है टैक्सी लेकर निकला, सुबह तीन चार बजे ड्यूटी करने निकला। परिवार में बूढ़े मां बाप होंगे, शायद उनको दवाई की जरूरत होगी या बच्चों की पढ़ाई की जरूरत होगी या फिर पत्नी को घर चलाने के लिए राशन चाहिए होगा। ऐसी ना जाने कौन सी इसकी जरूरत थी। और ऐसी जरूरतें हर घर में होती हैं। ऐसी किसी जरूरत को पूरा करने के लिए यह व्यक्ति सुबह सुबह अपनी टैक्सी लेकर निकल गया। और जब ये टैक्सी लेकर निकला होगा तो सोचा होगा आज कमाई अच्छी करूंगा और फिर बच्चे की फीस भर दूंगा या फिर बूढ़े मां बाप की दवाई ले आऊंगा या घर में राशन ले आऊंगा। पता नहीं क्या सोच के निकला होगा। हो सकता है कि आने वाले दिनों में बहुत जल्दी जो है रक्षाबंधन आ रहा है, क्या पता भाई अपनी बहन के लिए कुछ गिफ्ट देना चाहता हो, उसको कोई तोहफा देना चाहता हो, इसलिए एक्स्ट्रा टाइम दे रहा हो। लेकिन हुआ क्या, उसकी दुखद मौत हो गई। ये तस्वीर देखकर मन व्यथित था। उसके बाद अचानक से सोशल मीडिया पे मैंने देखा सब लोग लिखने लगे कि देखो नरेंद्र मोदी ने इसका जो है उद्घाटन किया था, अभी थोड़े दिन पहले किया था, नरेंद्र मोदी ने ऐसा किया था। और फिर priyanka Gandhi वाड्रा जो नेता तो बन चुकी हैं, जल्दी sansad भी बनने वाली हैं, उनका एक ट्वीट आ गया। उन्होंने लिखा ये वो जो है टर्मिनल है, इसका उद्घाटन जो है नरेंद्र मोदी ने किया था, अभी थोड़े दिन पहले इस टर्मिनल का उद्घाटन नरेंद्र मोदी ने किया था और ये पुल धड़धड़ाकर, ये पूरी छत धड़धड़ाकर गिर गई। कितने अफसोस की बात है। और इस व्यक्ति के लिए एक लाइन भी लिख दी कि बड़ा अफसोस हुआ। मुझे लगा ये क्या हो रहा है, ये इस तरह की राजनीति। हम एक व्यक्ति की मौत हुई, एक घटना हुई, दुर्घटना हुई, लापरवाही हुई, उस लापरवाही को लेकर हम तुरंत जो है हम बिना सोचे समझे राजनीति करने लगते हैं, बिना सोचे समझे। यह भी नहीं देखा कि हम जो कह रहे हैं वो सच है कि नहीं है, क्योंकि हमको बस सुबह उठते ही हमने ये घटना देखी, हमको नरेंद्र मोदी के खिलाफ कुछ बोलना था, नरेंद्र मोदी के खिलाफ एक नैरेटिव बनाना था, नरेंद्र मोदी को घेरना था। हमने कह दिया कि देखिए ये वो छत है जिसका उद्घाटन नरेंद्र मोदी ने किया था। लेकिन बाद में सच क्या सामने आया? बाद में सच ये सामने आया कि ये वो ये वो हिस्सा नहीं है जिसका उद्घाटन नरेंद्र मोदी ने किया था, ये वो हिस्सा है जो दरअसल यूपीए सरकार, congress सरकार के दौर में बना था, 2009 में बना था।
तो फिर उसके बाद इस तरह की राजनीति हो रही है। हालांकि एक बात फिर मैं कह रहा हूं, मैं ये जो कह रहा हूं ऐसा इसलिए नहीं कह रहा कि मैं इस सरकार को दोषमुक्त कर रहा हूं। सवाल यह, घटना ये 2009 में भले ही बना हो, लेकिन 2009 के बाद से लेकर के क्या इस पूरे एयरपोर्ट के रखरखाव की जिम्मेदारी आज किसकी थी? इसी सरकार की तो थी जो से नरेंद्र मोदी की सरकार है। तो अगर ये दुर्घटना हुई है तो उसके लिए सरकार की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। सरकार अपनी जवाबदेही से बच नहीं सकती, क्योंकि सरकार के पास इसके रखरखाव की, इसकी मेंटेनेंस की जिम्मेदारी थी। तो सरकार इससे, इस, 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 इसकी जिम्मेदारी से नहीं बच सकती। लेकिन सरकार को आप जिम्मेदारी उसकी तय करें, घेरें, उससे पहले आपने सिर्फ इसलिए आपने राजनीति शुरू कर दी कि नरेंद्र मोदी ने इसका उद्घाटन किया था। यही मैं कह रहा हूं, दिक्कत यही है इस देश में। दुर्भाग्य की बात यही है कि कोई घटना, कोई दुर्घटना होती है, हम तुरंत राजनीति करने लगते हैं। ये नहीं सोचते घटना क्यों हुई, क्या इससे बचा जा सकता था और इसके लिए कौन रिस्पॉन्सिबल है, क्या ऐसी घटनाएं पहले नहीं हुई। अभी तो खबर आ रही है कि इससे पहले भी जब congress की सरकार थी तब भी जो एयरपोर्ट बने थे वो चू रहे थे। तो सवाल यह नहीं है कि बीजेपी राज में हुआ, congress राज में हुआ, सवाल यह ये क्यों हुआ। क्या एयरपोर्ट जैसी इंफ्रास्ट्रक्चर खड़ा करने या उसके मेंटेनेंस को लेकर इसमें करप्शन है? क्या बाबू लोग, ठेकेदार लोग, नेता लोग क्या एयरपोर्ट में इतने बड़े बड़े खंभे लगाने में भी पैसा खा रहे हैं कि ये खंभे इस तरह से धड़धड़ा के गिर जाते हैं और एक निर्दोष व्यक्ति की जान चली जाती है? सवाल ये है जिन पर हमको चर्चा करनी चाहिए, लेकिन हम राजनीतिक रूप से जो है स्कोर बनाने में आ जाते हैं। congress स्कोर बनाने लगी कि कैसे जो है इसके लिए नरेंद्र मोदी जिम्मेदार है। उसके बाद जब बीजेपी को मौका मिलेगा, बीजेपी किसी घटना को लेकर स्कोर बनाने लगेगी। लेकिन मुझे प्रियंका जी से इस बात की शिकायत है, congress से इस बात की शिकायत है। यहां पर एक व्यक्ति की मौत हुई, दुखद है, बहुत दुखद है, मुझे खुद बहुत पीड़ा है, लेकिन इसको लेकर आपने तुरंत ट्वीट कर दिया, तुरंत एक नैरेटिव बनाने की कोशिश की। लेकिन तमिलनाडु में जहां 50 से ज्यादा लोग जहरीली शराब पीकर मर गए, उनके परिवार के लोग भी रो रहे हैं, तड़प रहे हैं कि उनके लोगों की जान चली गई। लेकिन डीएमके सरकार है तो इसलिए वहां पर प्रियंका जी, राहुल जी ने कुछ नहीं बोला। इसलिए मैंने कहा कि ये हम लोग जो है ना, हम लोग दरअसल राजनीति प्रधान देश हो गए हैं। विवादों में मजे लेते हैं, हम समाधान की बात नहीं करते। इस एयरपोर्ट को लेकर के समाधान की बात होनी चाहिए थी, प्रॉब्लम की जड़ में जाने की बात होनी चाहिए थी, लेकिन वो नहीं हुआ। हो क्या रहा है? राजनीति हो रही है। अब दूसरी घटना पे आता हूं। दिल्ली थोड़ी सी बारिश हुई, पानी पानी, हालांकि इसको थोड़ी नहीं बड़ी बारिश कह रहे हैं, लेकिन थोड़ी या बड़ी बारिश, दिल्ली पूरी पानी पानी हो गई। दिल्ली में लोग जो हैं, लोगों की गाड़ियां डूब गई, लोगों की जान जो है जोखिम में आ गई। जो बस में था वो फंसा, जो गाड़ी में था वो फंसा। दिल्ली पूरी तरह से चौक हो गई। हर जगह दिल्ली में, south Delhi, north Delhi, east Delhi, west Delhi, हर जगह पानी जो है भर गया।
ये राज, देश की राजधानी दिल्ली है, वहां इस तरह से वाटर लॉगिंग, एक ही बारिश में इस तरह की वाटर लॉगिंग, और उसको लेकर के फिर अब सबने सवाल उठाने शुरू करे। अब से पहले जब वाटर लॉगिंग होती थी तो दिल्ली की aam aadmi party की जो सरकार है वो ये कहती थी कि भाई हमारे पास जो है दिल्ली सरकार है, लेकिन हमारे पास एमसीडी नहीं है, इसलिए हम क्या कर सकते हैं, एमसीडी की जिम्मेदारी, एमसीडी ने साफ सफाई नहीं किया। दो तीन साल पहले तक यही कहा जाता था जब दिल्ली में वाटर लॉगिंग होती थी, लेकिन अब aam aadmi party अब क्या कहेगी? अब तो दिल्ली सरकार भी उसकी है, एमसीडी भी उसकी है, और एमसीडी दावे कर रही थी उसने सब सफाई करा दी, लोग मानसून में इस बार मजे लेंगे। लेकिन हुआ क्या, लोगों के मजे ये हो रहे हैं कि लोग पानी पानी हो गए, लोगों की जिंदगी जोखिम में पड़ गई, इतनी मुश्किल लोगों को हो रही है दिल्ली में। तो सवाल ये, अब तो एमसीडी भी आपके पास है, अब तो दिल्ली सरकार भी आपके पास है, अब आपने क्यों, अब अब किसको जिम्मेदारी देंगे? अब हो सकता है आप हरियाणा को कह दें जिम्मेदार कि भाई हरियाणा में पानी, पानी छोड़ दिया। दो दिन पहले तक आप रो रहे थे कि हरियाणा पानी नहीं छोड़ रहा, दिल्ली में पानी की किल्लत है, लेकिन अब आप रो रहे हैं कि देखिए ये तो जो है पानी पानी हो गया और इसमें हम क्या कर सकते हैं। लेकिन क्या इसके लिए बीजेपी को हम पूरी तरह से दोषमुक्त कर दें? सवाल ये, या congress को दोषमुक्त कर दें? क्योंकि ये तो चीज वाटर लॉगिंग जब sheila dikshit दिल्ली की मुख्यमंत्री थी तब भी होती थी, उन्होंने भी, sheila dikshit ने भी कहा था दिल्ली को पेरिस बना देंगे, और मुझे अच्छी तरह से याद है दिल्ली में sheila dikshit के जमाने में भी पूरा आईटीओ पे पानी भर जाता था, जाम जाम, मिंटो रोड पे जाम हो जाता था, मिंटो ब्रिज भर जाता था। तो congress भी यही करती थी, तब लोग कहते थे कि देखो congress की सरकार निकम्मी है, अब aam aadmi party आ गया, अब आप किसको कहेंगे? अब congress वाले कह रहे हैं कि ये aam aadmi party की सरकार निकम्मी है, बीजेपी कह रही है aam aadmi party की सरकार निकम्मी है, aam aadmi party कुछ और देख रही है कि बारिश ज्यादा हो गई। आज वो जो है हो सकता है केंद्र सरकार को दोष दे दें, लेकिन सवाल यह है कि बीजेपी वाले से यह पूछा जाना चाहिए भाई एनडीएमसी तो जो है वो आपके अधिकार क्षेत्र में आता है, एनडीएमसी के इलाकों में पानी क्यों भर गया? कम से कम एनडीएमसी के अधिकारियों को ही बंबू दे देते, एनडीएमसी के अधिकारियों से ही साफ करवा लेते नाले। तो ये सवाल बीजेपी से ही बनता है। हर व्यक्ति पॉइंट स्कोर कर रहा है, लेकिन चिंता किसी को नहीं। क्या aam aadmi party, Congress, LG, BJP, ये सब बैठ के कभी आपने देखा, कभी इन्होंने सोचा हो कि बारिश से पहले क्या हो सकता है दिल्ली में इस बार वाटर लॉगिंग ना हो, चलो इसको लेकर एक सब लोग मिलकर के सबके सलाह से हम लोग एक सॉल्यूशन निकालते हैं, इस बार दिल्ली को जल भराव से बचाना है। लेकिन सॉल्यूशन कहीं नहीं है। राजनीति है, विवाद है, लेकिन सॉल्यूशन कहीं नहीं है। ये दिल्ली में हो रहा है, देश में हो रहा है। इसीलिए मैं कह रहा हूं कि हम लोग दरअसल राजनीति प्रधान देश हो गए हैं, हम विवादों में मजे लेते हैं, विवाद पैदा करते हैं, सॉल्यूशन की बात नहीं करते। अब तीसरी घटना पे आता हूं। तीसरी घटना sansad की है। sansad जो है शुरू हुई, sansad में जब चर्चा शुरू हुई पहले दिन हंगामा हुआ, sansad जो है वो चल नहीं पाई, lok sabha स्थगित हो गई।
क्यों भाई? पब्लिक के पैसे से lok sabha चलती है, स्थगित हो गई। जब Rahul Gandhi जी से ये सवाल पूछा गया था, एक पत्रकार ने, महिला पत्रकार ने, जो congress को कवर करती है, उस महिला पत्रकार ने जब Rahul Gandhi से सवाल पूछा था कि संसद चलेगी, आप लोग ये सब इशू उठाएंगे, उसके कारण जो है संसद में लोगों का जो पैसा लगा हुआ है, जो संसद की कार्रवाई चलती है, लोगों का पैसा वेस्ट जाता है, तो Rahul Gandhi ने क्या कहा था? Rahul Gandhi ने कहा था तुम बीजेपी का बिल्ला लगा लो। ये वैलिड सवाल था और आज भी ये वैलिड है। आज संसद क्यों नहीं चली? राष्ट्रपति के अभिभाषण पर चर्चा शुरू हुई और उसके बाद Rahul Gandhi जी खड़े हुए, नेता, नए नेता प्रतिपक्ष, कहा कि हमें नीट पे बात करनी है। स्पीकर ने कहा नीट पे जरूर बात करेंगे और जो राष्ट्रपति का अभिभाषण है उसमें आप तमाम मुद्दे उठा सकते हैं। अभी राष्ट्रपति के अभिभाषण पर चर्चा हो जाए, उसके बाद हम नीट पे बात, बात करेंगे। और जैसी जानकारी आ रही है, करीब काफी बड़ा समय, करीब लंबा समय जो है 20-21 घंटे की पूरी चर्चा होनी थी, ऐसी खबर आ रही है। नीट को लेकर के, एक इसको लेकर के लंबा एक समय तय किया गया था। तो स्पीकर ने कहा पहले इस पर चर्चा हो जाए, उसके बाद पर्याप्त समय दूंगा आपको नीट पर बातचीत करने के लिए। लेकिन Rahul Gandhi ने क्या कहा, नहीं नहीं, एक मैसेज जाना चाहिए कि हम सब लोग साथ खड़े हैं स्टूडेंट से के साथ। स्पीकर ने कहा हां बिल्कुल साथ खड़े हैं, लेकिन इसको हो जाने दीजिए, उसके बाद सबको नीट पे चर्चा करने का समय दूंगा। और राष्ट्रपति ने यह भी कहा, सभापति ने, चेयरमैन ने यह भी कहा कि राष्ट्रपति के अभिभाषण में आप सारी बातें उठा सकते हैं। लेकिन उसके बाद क्या हुआ, हंगामा हुआ और सदन स्थगित हो गया। क्यों भाई, क्यों डिबेट नहीं हो सकती राष्ट्रपति के अभिभाषण पर? जब राष्ट्रपति के अभिभाषण पर पहले चर्चा होनी है और उसके बाद नीट पे चर्चा होनी है, तो राष्ट्रपति के अभिभाषण के बाद नीट पे चर्चा कर लेते। लेकिन क्यों राजनीति करनी है, एक मैसेज देना, मैसेजिंग करनी है कि देखो हम स्टूडेंट के साथ खड़े हैं, हम सही हैं। जबकि राष्ट्रपति के अभिभाषण में, राष्ट्रपति के अभिभाषण में नीट का जिक्र था, तो विपक्ष अगर चाहता तो राष्ट्रपति के अभिभाषण का जिक्र करते हुए नीट को लेकर के, नीट एग्जामिनेशन को लेकर उसके जो कंसर्न थे वो इसमें भी उठा सकता था। लेकिन नहीं, उनको तो सॉल्यूशन नहीं चाहिए था, राजनीति करनी थी, विवाद चाहिए था, इसलिए सदन स्थगित हो गया। और फिर जब राष्ट्रपति का अभिभाषण हो रहा है तो पहले वो अभिभाषण हो जाता, नीट पर आप खुल के चर्चा करते हो। और नीट पर आप सवाल ये कि आप कौन से पॉइंट स्कोर करना चाहते हैं। ये जो नीट एग्जामिनेशन है वो तो मैं पहले भी कह चुका हूं, हर राज्य में ऐसा हो रहा है। हर राज्य में, हर राज्य में जहां पे अलग अलग पार्टियों की सरकारें हैं वहां पर्चे लीक हो रहे हैं। इसमें किसी एक पार्टी नहीं, हर पार्टी का दोष दिख रहा है। हर पार्टी जो है सुरक्षित, युवाओं का भविष्य सुरक्षित नहीं कर पा रही है। एक दूसरे पर आरोप जितने मर्जी लगा लें। फिर सवाल ये कि अब जो लोग पकड़े जा रहे हैं, इसमें भी जो लोग पकड़े जा रहे हैं, जो, जो पूरा ये पेपर लीक माफिया है, इस माफिया की तस्वीरें जो हैं, कई जगह इस पेपर लीक माफिया की तस्वीरें Rahul Gandhi के साथ, इसमें जो पेपर लीक में शामिल है उनकी तस्वीरें Rahul Gandhi के साथ हैं। कुछ लोग दिखा रहे हैं कि ये Akhilesh Yadav, कुछ लोग दिखा रहे हैं tejashwi Yadav के साथ, कुछ लोग दिखा रहे हैं कि जो है yogi Adityanath के साथ।
तो सवाल यह है कि ये जो पेपर लीक माफिया है, ये जो भ्रष्टाचारी जो पूरी कौम है, ये जो भ्रष्टाचारी अधिकारी हैं, माफिया जो साठगांठ है, ये हर पार्टी में फैले हुए हैं, हर जगह है। और हर पार्टी जब जिसको मौका लिखता है, लगता है, बस दूसरे को दबा लेनी चाहती है, लेकिन सॉल्यूशन पर कोई बात नहीं करना चाहता। क्या यह नहीं हो सकता था कि भाई सब लोग कहते ठीक है राष्ट्रपति के अभिभाषण पर हम चर्चा करते हैं, इसमें भी नीट का मुद्दा उठाएंगे और उसके बाद नीट के एग्जामिनेशन क्यों, सारे एग्जामिनेशन कैसे सुरक्षित हो सकते हैं, कैसे युवाओं को लेकर हम सुरक्षित एक माहौल दे सकते हैं, कैसे जो स्टूडेंट्स हैं कैसे हम उनको भरोसा दे सकते हैं। सब लोग इसका एक सॉल्यूशन की तरफ देखते हैं, लेकिन नहीं, सॉल्यूशन किसी को नहीं चाहिए। इस देश में राजनीति सबको करनी है, विवाद सबको चाहिए, कीचड़ सबको उछालना है, सॉल्यूशन की बात कोई नहीं करता। यही दुर्भाग्य की बात है। और ऐसा आप एक नहीं हर घटना में देखेंगे। मैं ऐसी कई सारी घटनाएं गिना सकता हूं। महिला, महिलाओं के खिलाफ अपराध को लेकर कर सकता हूं। मणिपुर में एक महिला को निर्वस्त्र किया गया, कैसे congress ने अपनी पूरी एक फैक्ट फाइंडिंग टीम भेज दी और कैसे उस मुद्दे को उठाया। लेकिन अभी पश्चिम बंगाल में टीएमसी के गुंडों ने एक बीजेपी का सपोर्ट करने वाली महिला को निर्वस्त्र कर दिया, उसके ऊपर कोई कुछ नहीं बोल रहा, किसी ने फैक्ट फाइंडिंग टीम नहीं भेजी, कोई जो संविधान की कॉपी लेकर जाता है, किसी ने नहीं कहा कि संविधान वहां खतरे में। इसलिए फिर कह रहा हूं, सब अपनी अपनी राजनीति में मशगूल हैं, सबको राजनीति करनी है। इसीलिए कह रहा हूं, भारत कृषि प्रधान नहीं, भारत दरअसल राजनीति प्रधान देश है। हमको राजनीति करने में बड़ा मजा आता है, हमको विवाद उठाने में बड़ा, बड़ा मजा आता है, विवाद खड़े करने में बड़ा मजा आता है। सॉल्यूशन के लिए हम लोग सोचना ही नहीं चाहते। यही दुर्भाग्य देश का है। आज के लिए इतना ही। नमस्कार।